सो हेलो गाइज़, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन के एप्लीकेशन पे password सेट कर सकते हो, क्योंकि गाइज आप में से काफ़ी सारे लोग अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को लॉक करते होंगे, इसके लिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करते होंगे। इस वीडियो में आपको एक ऐसी सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप यूज़ करके अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो, password को सेट कर सकते हो। इसके लिए गाइज आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ नहीं करना होगा, चाहे आप किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हो, Oppo, Vivo, Realme, Redmi, Samsung, सभी फ़ोनों में आपको ये सेटिंग मिल जाएगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस हम आ गए फ़ोन को होम स्क्रीन पे। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने फ़ोन के एप्लीकेशन पे password को सेट कर सकते हो, एप्लीकेशन को आप कैसे लॉक कर सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पे ये दो फ़ोन देख सकते हो, एक रियलमी का फ़ोन है, एक रेडमी का फ़ोन है। इन दोनों फ़ोन के सेटिंग के बारे में आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको रियलमी के सेटिंग के बारे में बताता हूँ कि कैसे आप रियलमी के फ़ोन के एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो। इसके लिए गाइज आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फिंगरप्रिंट, फेस एंड password, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऐप लॉक का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपने फ़ोन का password डाल देना है। जो भी password आपने लॉक स्क्रीन पे सेट किया है वही password आपको डालना है। तो दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा और गाइज यहाँ पे आपके फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन है यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। और गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो एप्लीकेशन पे टिक लगा है। दोस्तों अभी हमें इनको अनटिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे लॉक पे क्लिक करना है। अब आपको इसको कैंसिल कर देना है। तो दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आप बहुत ही आसानी से एप्लीकेशन पे लॉक को सेट कर सकते हो। जैसे मान लीजिए कि मुझे व्हाट्सअप को लॉक करना है, ठीक है, तो यहाँ पे हम व्हाट्सअप को ओपन करते हैं। इसके बाद आपको इसको इनेबल कर देना है। तो दोस्तों हमारा जो व्हाट्सअप है वो लॉक हो चुका है, व्हाट्सअप पे password सेट हो चुका है, ठीक है। गाइज अब आप में से काफ़ी सारे लोग ये सोचोगे कि यार हमने कोई password डाला ही नहीं, कैसे हमारे व्हाट्सअप पे password पड़ गया। दोस्तों जो होम स्क्रीन का password है, लॉक स्क्रीन का password है, वही password इस टाइम पे काम करेगा। आप इसको चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। सिंपली आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग मिलेगा, सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद गाइज आपको पहले नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा change privacy password and setting, आपको इस पर क्लिक करना है और जो लॉक स्क्रीन का password है आपको यहाँ पे डाल देना है। अब गाइज आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। टर्न ऑफ password, अगर आप password को ऑफ करना चाहते हो तो आप यहाँ से ऑफ कर सकते हो, password को यहाँ से चेंज कर सकते हो, सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐड कर सकते हो रिकवरी password के लिए। और गाइज यहाँ पे रिकवरी ईमेल आप ऐड कर सकते हो अगर आप password भूल जाते हो, कैसे आप password को रिकवर करोगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे ये सब चीज़ें ऐड कर सकते हो। इसी तरह के यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से रियलमी के फ़ोन में एप्लीकेशन पे लॉक लगा सकते हो, एप्लीकेशन पे password सेट कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पे हम व्हाट्सअप को ओपन करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो व्हाट्सअप है वो लॉक है, व्हाट्सअप पे password सेट है, ठीक है। तो यहाँ पे हम password डाल देते हैं।
गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो जो लॉक स्क्रीन का password था उसी से हमारा व्हाट्सअप ओपन हो गया। इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो, password को सेट कर सकते हो। इसके बाद गाइस अब चलिए मैं आपको Redmi के सेटिंग के बारे में बताता हूं कि कैसे आप Redmi के फ़ोन में एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो, एप्लीकेशन पे आप कैसे password को सेट कर सकते हो। दोस्तों जो तरीका है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। Redmi में आपको थोड़ा सा अलग जगह पे सेटिंग मिलेगा। सिंपली आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऐप का, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज आपको यहाँ पे लास्ट में ऐप लॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को आप यहाँ से लॉक कर सकते हो। सिंपली आपको इसको टर्न ऑन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक pattern lock set करना है। अब इसके बाद गाइज आपको pattern lock को कंफर्म कर देना है। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब गाइज इसको आपको not now कर देना है। आपको थोड़ा सा वेट करना होगा चार सेकंड तक। अब इसके बाद आपको यहाँ पे not now पे क्लिक कर देना है। गाइज आपके फ़ोन में जो एप्लीकेशन है आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो एप्लीकेशन पे टिक लगाए तो इसको हम अभी अनटिक कर देते हैं। अब गाइज आपको यहाँ पे यूज़ ऐप लॉक पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको इसको कैंसिल कर देना है। दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। आप यहाँ से उन एप्लीकेशन पे password को सेट कर सकते हो, लॉक को इनेबल कर सकते हो। जैसे मुझे व्हाट्सएप पे इनेबल करना है तो हम इसको इनेबल कर देते हैं। तो दोस्तों हमारे व्हाट्सएप पे लॉक सेट हो चुका है, ठीक है। गाइज यहाँ पे हमने pattern lock को सेट किया है, आप इसको चेंज भी कर सकते हो। आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। अब गाइज आप यहाँ से लॉक को डिसेबल भी कर सकते हो, चेंज भी कर सकते हो password को। सिंपली आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। चेंज password, दोस्तों आप यहाँ से password को चेंज कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो pattern lock enable है, आप इसको डिसेबल करके फिंगरप्रिंट इनेबल कर सकते हो, फेस लॉक लगा सकते हो। इस तरह की सेटिंग आप यहाँ पे कर सकते हो। अब गाइज हम अपने फ़ोन के व्हाट्सअप को ओपन करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा व्हाट्सअप ओपन हो चुका है और यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक मांग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हम password डाल देते हैं जो हमने पैटर्न सेट किया था। अब आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो व्हाट्सअप है वो अनलॉक हो गया है। इस तरह आप किसी भी एप्लीकेशन पे password को सेट कर सकते हो, pattern lock लगा सकते हो। और दोस्तों इसके लिए आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। गाइज उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।